नमस्कार, S P N nine news में आपका स्वागत है। इंडिया वर्सेस भारत की लड़ाई लगातार देखने को मिल रही है। जब यहां पर केंद्र सरकार की तरफ से ये कहा गया कि अब भारत को इंडिया से संबोधित नहीं किया जाएगा, संविधान में भारत को भारत कहा गया है, ना कि इंडिया। अब ऐसे में यहाँ पर कई रूल दिखाए गए और ऐसे में ये कहा गया कि अब ये एक बड़ा बदलाव होगा कि इंडिया शब्द का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, भारत के साथ कभी भी इंडिया जुड़कर नहीं आएगा। अब ऐसे में विपक्षी दल लगातार हमलावर साबित हुआ। ठीक ऐसे ही Congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी सीधे तौर पर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने कहा कि भारत, इंडिया या हिंदुस्तान, सबका मतलब मोहब्बत है। उन्होंने ये टिप्पणी ऐसे वक्त पर की है जब जी ट्वेंटी से संबोधित यहाँ पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट ऑफ भारत के तौर पर संबोधित किए जाने को लेकर बड़ा राजनीतिक विवाद खड़ा हो गया। आपको बता दें यहाँ पर सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि ये जो आ, किया जा रहा है, नाम बदला जा रहा है, ये सरासर गलत है। आपको बता दें कि विपक्ष ने आरोप लगाया है कि सरकार देश के दो नामों इंडिया और भारत में से इंडिया को बदलना चाहती है। राहुल गांधी ने अपनी Bharat Jodo Yatra से संबोधित वीडियो साझा करते हुए लिखा, भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, सबका मतलब मोहब्बत, इरादा सबसे ऊंची उड़ान का है। एक साल पहले सात सितंबर को ही Congress की Bharat Jodo Yatra की शुरुआत हुई थी। अब ऐसे में राहुल गांधी की बात कही जाए तो वो यहाँ पर अपनी Bharat Jodo Yatra के जरिए भारत को जोड़ पाए थे, लोगों से जुड़ पाए थे और अपनी पहचान को यहाँ पर फिर से साबित कर पाए थे। अब ऐसे में जिस तरीके से यहाँ पर केंद्र सरकार ने भारत शब्द का इस्तेमाल करने को लेकर सीधे तौर पर यह कहा है कि अब इंडिया भारत के साथ जुड़ता हुआ नजर नहीं आएगा, इंडिया शब्द का इस्तेमाल नहीं होगा। अब ऐसे में तमाम विपक्षी पार्टियां केंद्र सरकार पर हमलावर साबित हुई। ठीक उसी तरह से राहुल गांधी ने भी अपनी सीधी तौर पर प्रतिक्रिया दी है कि आप कुछ भी कर लीजिए, लेकिन आप मोहब्बत को नहीं तोड़ सकते हैं। आप नफरत फैलाने वाली राजनीति कर रहे हैं और हम यहाँ पर मोहब्बत बांटने का काम कर रहे हैं। और ऐसे में हम भारत बोलें, इंडिया बोलें या हिंदुस्तान बोलें, हम मोहब्बत बांटते रहेंगे।